आतिशी की प्रेस कॉन्फेस जल्दी से रुख करते हैं आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेताओं को अब वो कुचलना चाते हैं, खतम करना चाते हैं पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीश नेत्रित्व को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया पहले सतेंद्र जेन जी की गिरफतारी हुई, फिर मनीश सिसोदिया जी की गिरफतारी हुई, फिर संजे सिंग जी की गिरफतारी हुई और अब दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल जी को भी गिरफतार कर लिया गया है अब भारतिय जन्ता पार्टी का ये इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं वो मुझे गिरफतार करेंगे वो सौरभ भारदवाज को गिरफतार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफतार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफतार करेंगे भारतिय जंता पार्टी ने ये उम्मीद करी थी कि अर्विंद केजरिवाल जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी आम आदमी पार्टी तूट जाएगी आम आदमी पार्टी का मुराल डाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी सीनियर लीडर्शिप जेल में है, हिरासत में है लेकिन संडे की राम लीला मैदान की रैली के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आए पिछले दस दिन से आम आदमी पार्टी के सड़क पर चल रहे संगहर्श के बाद अब भारतिय जनता पार्टी को लगता है कि आम आदमी पार्टी के टॉप चार लीडऱ् को गिरफतार करना काफी नहीं था अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा मुझे जेल में डाला जाएगा सौरब भारदवाज को जेल में डाला जाएगा दुरगेश पाठक को जेल में डाला जाएगा और अगर चड़ा को जेल में डाला जाएगा मुझे ये बताया गया कि आने वाले कुछ ही दिनों में मेरे personal residence पे ED की raid होगी ना सिर्फ मेरे घर में ED की raid होगी मेरे रिष्टेदारों मेरे परिवारवालों के घर में raid होगी उसके बाद हम सब लोगों को summons भेजे जाएंगे और summons के कुछ ही समय बाद हमें गिरफ़तार किया जाएगा मैं आज इस मंच के माध्यम से आप सभी के channels के माध्यम से भारतिय जनता पार्टी को ये बताना चाहती हूँ कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अरविंद केजरिवाल के सिपाही हैं हम भगत सिंग के चेले हैं जब तक आम आदमी पार्टी के हर नेता हर विधायक हर कार्यकरता में आखरी सांस तक बची है तो हम अरविंद केजरिवाल जी के नित्रित्व में इस देश को बचाने के लिए इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए इस देश के लोगों को एक बहतर जिंदगी देने के लिए काम करते रहेंगे आप चाहे एक एक आदमी को ठाके जेल में डाल दो आप चाहे एक एक विधायक को ठाके जेल में डाल दो आप चाहे एक एक कारिकरता को ठाके जेल में डालो आप हर व्यक्ति जिसको आप जेल में डालोगे उसकी जगां दसों और लोग अर्मिंद केजरिवाल जी की इस लड़ाई को लड़ने के लिए सामने आएंगे और आपको हरा के रहेंगे तैंक यू देखिए ये बिलकुल संभव है क्योंकि कल जो एडी ने सौरभ भार्दवाज जी और मेरा नाम कोट में लिया वो एक ऐसे बयान के आधार पर लिया जो बयान एडी और सीबी आई के पास देड़ साल से मौझूद है ये बयान एडी की चार्जशीट में भी है ये बयान सीबी आई की चार्जशीट में भी है तो आज इस बयान को उठाने का क्या कारण था इस बयान को उठाने का कारण था कि अब भारतिय जनता पार्टी को लग रहा है कि अर्विंद केजरिवाल, मनीश सिसोदिया, संजे सिंग, सतिंदर जैन के जेल में होने के बावजूद भी आम आदमी पार्टी एक जुटता के साथ, आम आदमी पार्टी मजबूती के साथ अभी भी जमीन पर लड़ रही है और जो राम लीला मैदान में रैली हुई, जिस भारी संख्या में लोग आए, जो जन सहलाब आया, उनको अब समझ में आ गया है कि आम आदमी पार्टी की नेक्स्ट लाइन ओफ लीडर्शिप को भी गिरफ्तार करना पड़ेगा आम आदमी पार्टी के चाहे मुझे सौरभादवाज को, रागा चड़ा को, दुर्गेश पाठख को अब वो जेल में डालने का प्लान बना रहे है मैं एक सवाल यह है कि आप कहरें जेल से सरकार चलेगी लिए अप सीम जेल जा चुके हैं ऐसे में जो मुलाकातियों की लिस्ट है उसमें कोई काबिनित मंत्री नहीं है तमाम जो प्रोटोपोल्स है चाहे वो किसी पाइल का आगे बढ़ना तो कैसे होगा क्या सरकार परखास्थी की तरफ पढ़ रही है कोई कांस्टिटूशनली दो ही हमारे देश में सम्विधानिक और कानूनी प्रावधान है इस बात से जुड़े हो सबसे पहले Representation of People Act ये कहता है कि अगर आपकी दो साल से जादा कन्विक्शन हो तो फिर आप एक जन प्रतिन धीन नहीं रह सकती है चाहे आप विधायक हो चाहे आप सांसट अर्विंद केजरीवाल का कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है कन्विक्शन छोड़िये आज तक अर्विंद केजरीवाल चार्जशीट भी नहीं हुए नमबर वन दूसरी बात इस देश का संविधानिक प्रावधान ये कहता है कि कोई व्यक्ति चीफ मिनिस्टर नहीं रह सकता उसे चीफ मिनिस्टर के पद से स्तीफा देना होगा अगर वो अपने हाउस की मिजॉरिटी नहीं इंजॉए करता अर्विंद केजरीवाल इंजॉए दो ओवर्वेल्मिंग मिजॉरिटी ओफ दे डेली असेंबली तो इसलिए अर्विंद केजरीवाल के इस्तीफा देने का कोई भी कारण नहीं है अगर आज अर्विंद केजरीवाल इस्तीफा दे देती है तो ये भारतिये जंता पार्टी के लिए एक बहुत सीधी और सरल एक सोपी तयार कर देती है एक स्टेंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर तयार कर देता है जिस तरहां उन्होंने पिछले आठ नौ साल में आपरेशन लोटस को एक स्टेंडर्ड फॉर्मिला बना लिया है ये तो उससे भी आसान है एडी के माद्धियम से प्रिवेंशन अव मनी लॉंडरिंग एक्ट में हर विपक्ष के मुख्यमंत्री की उपर केस कर दो उसके बाद उसे गिरफतार कर दो और फिर कहो कि सम्विधानिक संकट पैदा हो गया है इस्तीफा दो वरना हम राष्ट्रपती शासल लगाएंगे इससे आसान तरीका भारतिय जनता पार्टी के पास विपक्ष की सरकारें गिराने का क्या है डिल्ली में भी अर्विंद केजरीवाल की गिरफतारी का यही असली कारण है कल अर्विंद केजरीवाल जी को जुडिशल कस्टडी में भेजा एडी ने उन्होंने का हमें जुडिशल कस्टडी चाहिए क्यों चाहिए आपको judicial custody अर्विंद केजरीवाल की गिरफतारी के समय ED ने कहा कि हम इने गिरफतार कर रहे हैं क्योंकि हमें इनसे पूछताच करनी है क्योंकि इन्होंने हमने इतने समंस भेजे और ये समंस पर नहीं आए तो हम पूछताच करने के लिए ने गिरफतार कर रहे हैं अब 11 दिन की पूछताच हो गई आपने जो जानना था आपने जान लिया अब आपको अर्विंद केजरीवाल को जेल में क्यों भेजना है इसलिए भेजना है क्योंकि इस गिरफतारी के दो ही मकसद थे इस गिरफतारी का पहला मकसद था अर्विंद केजरीवाल को चुनाव के दोरान कैम्पेइन करने से रोकना और दूसरा मकसद था कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार दिल्ली की चुनी हुई लोप्रिय सरकार को गिरा देना राष्ट्रपती शासन लगाना और फिर चोड दर्वाजे से भारतिय जंता पार्टी की सब्कार दोगा